एक समय में ऑडियंस मलाइका अरोड़ा, राखी सावंत और सनी लियोन के आइटम नंबर्स देखने के लिए बेताब रहते थे। उनकी और ठुमके को देखकर लोग दीवानी हो जाते थे। लेकिन आज हमारे बीच एक ऐसी डांसर है जिनके डांस का जलवा पूरे बॉलीवुड और सोशल मीडिया पर हर वक्त छाया रहता है। मासूम सी सूरत, भोली अदाएं और उनके डांस स्टेप देखकर बहुत ही कम समय में उनके करोड़ों फैंस बन गए हैं। मैं बात कर रही हूँ most beautiful dancer Nora Fatehi के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगी कि किसकी गोद में बैठकर इतना ज़्यादा पैसा कमा रही है और उनका अफेयर्स किस किस के साथ चल चुका है। बचपन से नोरा को बॉलीवुड फिल्म देखना बहुत पसंद था और इन फिल्मों का जादू ऐसा रहा कि इनके मन में भी एक्ट्रेस बनने की इच्छा जागी। इसलिए वह बंद कमरे में टीवी पर देखकर डांस की प्रैक्टिस किया करती थी, पर जिस चीज़ में उन्हें सपना देखा था उस चीज़ में वह ज़ीरो थी। लेकिन वो कहते हैं ना, निरंतर अभ्यास और प्रयास से सब कुछ संभव हो सकता है। दोस्तों, नोरा डांस में बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी और स्कूल में सब जिसका मजाक उड़ाया करते थे उस नोरा को हाई स्कूल तक बेस्ट डांसर्स के अवार्ड मिलने लगे और यह सब मुमकिन हो पाया कि उनके पैशन और लगातार प्रैक्टिस की वजह से। आज नोरा फिल्मी पर्दे पर जिस तरह से डांस करती नजर आती है वह उन्होंने एक बंद कमरे में सीखा है। उन्होंने डांस में कभी कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं ली है। अब डांस तो नोरा ने सीख लिया था, बस उन्हें अपनी माँ की एक हाँ का इंतज़ार था। इनकी माँ ने कभी इन्हें इस चीज़ के लिए परमिशन नहीं दी। वे चाहती थीं कि नोरा अपने ग्रेजुएशन ख़त्म करके किसी ऑफिस में जॉब करें। उसके थोड़े दिन बाद उनके पेरेंट्स का तलाक गया, जिसकी वजह से फैमिली की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नोरा पर आ गई। नोरा ने वेटर्स की जॉब शुरू कर दी और साथ ही भारत की मॉडलिंग एजेंसी में अप्लाई किया, जिसके बाद एक मॉडलिंग एजेंसी ने उन्हें हायर कर लिया। तब साल 2012 में मुंबई आई और इसी साल एक दो एड में भी नजर आई, जिसके लिए उन्हें 20 लाख रुपए की पेमेंट की जानी थी। लेकिन एजेंसी ने उन्हें बिल्कुल भी पैसे नहीं दिए, जिसकी वजह से मॉडलिंग एजेंसी को छोड़ दिया। नोरा ने साउथ इंडस्ट्री में भी ट्राई किया, जहां उन्हें सिर्फ डांस डंबल ऑफर किए गए। साल 2015 नोरा को बाहुबली में भी देखा गया था। नोरा को बिग बॉस और झलक दिखला जा मेन कंटेस्टेंट के द्वार में देखा गया और बॉलीवुड से ऑफर आने शुरू हो गए थे। साल 2018 में सत्यमेव जयते फिल्म में दिलबर दिलबर सॉन्ग में नजर आई। यह गाना ज़बरदस्त हिट हुआ और नोरा की लाइफ का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। इस गाने में काफ़ी प्रसिद्धि मिल गई। बाद में नोरा को कमरिया और साकी साकी जैसी कई फेमस सॉन्ग्स में अपने डांसिंग से लाखों लोगों के दिलों में जगह बनाने में कामयाब रही। नोरा के रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो उनका रिश्ता काफ़ी चर्चा में रहा है। नोरा ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो अंगद के साथ रिलेशनशिप में थी। जब अंगद की नेहा धूपिया से शादी से उन्हें गहरी चोट पहुंची थी, वो बहुत मुश्किल समय था। उसके बाद जब नोरा बिग बॉस में कंटेस्टेंट के तौर पर आई थी, तब उनका रिश्ता थोड़े समय के लिए प्रिंस नरूला के साथ भी रहा था।
तब उन्होंने इस रिलेशनशिप से साफ मना करते हुए बोला कि प्रपोज सिर्फ कैमरे के लिए ही था, मेरे और प्रिंस के बीच ऐसा कुछ भी नहीं था। और बाद में नोरा अपने करियर में आगे बढ़ने लगी और अब नोरा इंडिया की हॉट डांसर में नंबर वन आती है।